तो दोस्तों वर्लकब दोज़ार देश का आगास 5 अक्टूबर से इंडिया में होने जा रहा है ये तो आप सो भी जाते हैं इस टूनलमेंट के लिए टीम इंडिया और साउथ आफ्रिका ने तो अपनी 15 सबस्य टीम का एलान कर दिया है तो वहीं इंग्लेंट अपने पहले ही टॉप 18 प्लेयर्स स्कोर्ट की लिस्ट जाई कर चुका है इन सब के बीच एक और देश है जोसने अपनी टीम का एलान कर दिया है वल्लकब 2023 के लिए और टीम के एलान के साथ ही सब ही को चौका कर भी लग दिया है क्योंकि इस टीम के स्कोर्ट में कुल 10 बॉलर ओप्शन मौजूद है दरसलम बात कर रहे हैं ऑस्ट्रिया के टीम की अब जैसा कि हमने आपको बताए कि आस्ट्रिया के स्कोर्ट में 10 बॉलर ओप्शन मौजूद है कौन है कि दरसलम खिलारी ये भी आपको बता देते हैं कि आखर इतने जादा गेनवाजी ओप्शन क्यों रखे हैं आस्ट्रिया के टीम ने तो दोस्तों मुस्चुलिय के 18 सबस्चीर टीम में 4 तेस, 3 पेसर ओल रॉंडर, 1 स्पिन ओल रॉंडर और 2 स्पिनर को जगा मिली है तो वही 5 प्रॉपर बलिवाजो को इस टीम में शामल किया गया है ऐसे में इस टीम के पास World Cup 2023 में गिर्वाजी के 10 विकल्प मौझूद है बताते कि इस गिर्वाज में कप्तान पैट कमिंग्स, जोश हिसलवूड, मिचल स्टार्क और शेन अबॉर्ट शामल है तो इस स्कॉर्ट में जिन खिलाड़े को शामल किया गया है उनके नाम है पैट कमिंग्स जोगी टीम के कप्तान है तो दोस्तो ये है वो उठारक खिलाड़े जिन है World Cup 2013 के लिए औस्टुले के स्कॉर्ट में जगा मिली है दोस्तो वीडियो में आपसे विदा लेने से पहले एक कोशन भी मैं आपसे पूछना चाहूँगी और सवाल ही है कि ऑस्टुले के इस स्कॉर्ट में आखिर वो कौम सा खिलाड़ी है जो कि टीम इंडिया के लिए खत्रा साबित पूर सकता है क्या लगता है आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में अपना जवाब ज़रूर बताए फिलाल इस वीडियो में इतना है अगली वीडियो में आपसे होगी फिर मुला का तब तक लिए आप दितने इंडिक्रिट लाइंग भूरू सू स्टे ट्यून और कीव वॉचिंग